Welcome to study watch. Nasruddin's aim, Nasruddin का निशाना, नसरुद्दीन का टारगेट। एम को क्या कह सकते हैं? गोल या फिर टारगेट। ये चैप्टर क्लास फोर के English के यूनिट थर्ड के चैप्टर सिक्स का है। चलिए आगे देखते हैं। वन डे, एक दिन, Nasruddin was chatting with his friends. Nasruddin अपने दोस्तों से बात कर रहा था। चैटिंग का मतलब टॉकिंग या फिर गॉसिप। यहाँ पर गॉसिप ज़्यादा सही रहेगा, ठीक, इसके मीनिंग के हिसाब से। यहाँ पर ही बिगेन टू बोस्ट, वह डींगे मारने लगा। बोस्ट का मतलब डींग मारना, जिसे हम English में सेल्फ प्रेज कह सकते हैं, खुद की तारीफ करना, मियाँ मिट्ठू बनना। ही बिगेन टू बोस्ट, वह डींगे मारने लगा। बिगन का मतलब started. No one can match my skill in archery, कोई भी मेरी स्किल का मुकाबला नहीं आर्चरी में नहीं कर सकता, धनुर्विद्या में। आर्चरी का मतलब धनुर्विद्या, धनुष और तीर चलाने की जो कला होती है उसे आर्चरी कहते हैं। स्किल का मतलब एक्सपर्टाइज कह सकते हैं। धनुर्विद्या की कला में मेरा कोई भी सानी नहीं है। I string the bow, take aim and shoot the arrow. I string the, मैं तार खींचता हूँ धनुष का, टेक एम निशाना लेता हूँ, एंड शूट द एरो और तीर चला देता हूँ। स्ट्रिंग का मतलब होता है कॉर्ड। जो धनुष में ये चीज जो दिखाई दे रही है आपको बो में, धनुष में ये जो धनुष का दिखाई दे रहा है धागे जैसा, ये है स्ट्रिंग, ठीक। तो यहाँ पर ये वर्ब में है, तो मैं कॉर्ड, वो मैं स्ट्रिंग खींचता हूँ धनुष का, बो का मतलब धनुष, टेक एम निशाना लेता हूँ, एंड शूट द एरो और तीर चला देता हूँ। वूश, ऐसी आवाज करती हुई जाती है तीर। The arrow is sure to hit right on the target, और तीर का निशाने पर लगना बिल्कुल पक्का है। हियरिंग दिस, इसको सुन करके one of his friends immediately brought a bow and some arrows. उसके दोस्तों में से एक तुरंत, इमीडिएटली का मतलब तुरंत, एक धनुष और कुछ तीर लाया। ब्रॉट का मतलब लाया। Giving them to Nasruddin he said, Nasruddin को देते हुए उसने कहा, वो धनुष जो वो लाया था वो नसरुद्दीन को देते हुए कहा उसने, हियर इधर Nasruddin, take this bow and arrows, तीर धनुष लो। Then pointing towards a target, एक टारगेट की तरफ इशारा करते हुए ही सेड, उसने कहा, aim at that target and shoot an arrow, निशाना लो उस टारगेट पर और तीर चलाओ। Nasruddin held the bow in his hands, Nasruddin ने धनुष अपने हाथ में लिया, स्ट्रंग इट, इसका कॉर्ड खींचा, इसे खींचा, aimed at the target, target पर निशाना लिया, एंड शॉट एन एरो, और एक तीर चला दी। वू करती हुई जाती है। The arrow did not hit the target, arrow निशाने पर नहीं लगी। Instead it fell down somewhere else in the middle, इसके बजाय वह कहीं बीच में ही गिर गई। फेल डाउन का मतलब गिर गई, समवेयर इन द मिडिल का मतलब बीच में कहीं। हा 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 हा। हिज फ्रेंड्स स्टार्टेड लाफिंग, उसके दोस्तों ने हंसना शुरू कर दिया। स्टार्टेड का मतलब यहाँ पर हम बिगन भी कह सकते हैं। His friends began to laugh. They said, उन्होंने कहा, hey Nasruddin, is this your best aim? हे नसरुद्दीन, क्या तुम्हारा यही सबसे अच्छा निशाना है? ओह नो, अरे नहीं, नॉट एट ऑल, बिल्कुल नहीं। सेड नसरुद्दीन, नसरुद्दीन ने कहा, नसरुद्दीन ने कहा अरे नहीं, बिल्कुल भी नहीं। नॉट एट ऑल का मतलब बिल्कुल भी नहीं, एकदम नहीं। डिफेंडिंग हिमसेल्फ, अपना बचाव करते हुए, उसने अपना बचाव करते हुए कहा नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। दिस वॉजंट माई एम, ये मेरा एम नहीं था, ये मेरा निशाना नहीं था। इट वाज आजाद्स एम, ये आजाद का निशाना था। I just showed you how Azad shoots an arrow, मैंने सिर्फ तुम्हें ये दिखाया कि आजाद तीर कैसे चलाता है। सेइंग दिस, इसे कहने के बाद, इसे कह करके Nasruddin picked up another arrow, Nasruddin ने दूसरी तीर उठाई। अनदर का मतलब दूसरी, पिक्ड अप का मतलब लिफ्टेड कह सकते हैं, उठाई। वंस अगेन, एक बार फिर, ही स्ट्रंग द बो, उसने कॉर्ड खींचा धनुष का, एम्ड एट द टारगेट, निशाना लिया गोल का, एंड शॉट द एरो, और तीर चला दी। दिस टाइम, इस बार, the arrow fell a little further from where it had fallen before, इस बार तीर थोड़ा सा आगे, अ लिटिल फर्दर का मतलब जरा सा आगे गिरी, from where it had fallen before, जो पहले गिरी थी जहां उससे थोड़ा सा आगे जाकर के गिरी इस बार की तीर नसरुद्दीन की। But it certainly didn't hit the target, लेकिन ये निश्चित ही ये टारगेट पर नहीं लगी, लेकिन ये हाँ टारगेट पर नहीं लगी। सर्टेनली को हम क्या कह सकते हैं, निश्चित ही या फिर यस। दे आस्क्ड नसरुद्दीन, उन्होंने नसरुद्दीन से पूछा, and this must be how you shoot an arrow, हाँ ये तरीका होगा तुम्हारे तरी तीर चलाने का, या फिर तुम तीर ऐसे चलाते होगे, उन्होंने ऐसा कहा। ऑफ कोर्स नॉट, बिल्कुल नहीं, आर्ग्यूड नसरुद्दीन, नसरुद्दीन ने आर्ग्यू किया, नसरुद्दीन ने बहस की, नसरुद्दीन ने असहमति जताई। आर्ग्यूड का मतलब disagreed. Even this aim was not mine, ये निशाना भी मेरा नहीं था। इवन का मतलब भी, ये निशाना भी मेरा नहीं था। माइन का मतलब यहाँ पर है माई, मेरा। It was the chief guard's aim, ये चीफ गार्ड का, मुख्य अंगरक्षक का निशाना था, ठीक है, ये हेड गार्ड का निशाना था। नाउ समबडी रिमार्क्ड, तभी किसी ने टिप्पणी की, कमेंटेड, रिमार्क्ड का मतलब कमेंटेड या फिर सेड, तभी किसी ने कहा वेल, ठीक, now who is next on the list, अच्छा ये बता दो कि अब अगला लिस्ट में कौन है। अभी तो तुमने बताया कि ये आजाद का निशाना था जब नहीं लगा, दोबारा जब नहीं लगा तो आपने कहा कि ये चीफ गार्ड का निशाना है, अब बता दो कौन है तीसरा लिस्ट में। हियरिंग दिस, इसे सुन करके all the friends burst out laughing, उसके सारे दोस्त ठहाके मार के हंसने लगे। Nasruddin didn't say a word, Nasruddin ने एक भी शब्द नहीं कहा। He quietly picked up one more arrow, उसने चुपचाप से धीरे से एक और तीर उठाई। क्वाइटली का मतलब साइलेंटली, चुपके से बिना कुछ बोले हुए उसने एक और तीर उठाई। एंड अगेन, एक बार फिर। एंड दिस टाइम, और इस बार नसरुद्दीन वाज रियली लकी, और इस बार नसरुद्दीन वास्तव में भाग्यशाली था। लकी का मतलब फॉर्चुनेट, भाग्यशाली। The arrow hit right on the target, तीर बिल्कुल सही निशाने पर लगी। एवरीबडी स्टेयर्ड एट नसरुद्दीन, सभी नसरुद्दीन को देखने लगे, गौर से घूर करके देखने लगे। स्टेयर्ड का मतलब लुक्ड फिक्स्डली, किसी को बहुत गौर से ध्यान से देखना, जिसको हम गेज भी कह सकते हैं। तो सभी ने नसरुद्दीन को बहुत गौर से देखा। Their mouths agape in amazement, उनका मुंह खुला रह गया आश्चर्य से। अगैप का मतलब वाइड ओपन, खुला रह गया। इन अमेजमेंट सरप्राइज में, आश्चर्य में उनका मुंह खुला रह गया। Before anyone could say anything, इससे पहले कि कोई कुछ कह पाता, नसरुद्दीन सेड ट्रियम्फेंटली, नसरुद्दीन ने जीत की खुशी से कहा। ट्रियम्फेंटली का मतलब होता है शोइंग जॉय एट विक्ट्री, जीत पर खुशी दिखाना। जीत की खुशी में कहा, डिड यू सी दैट, क्या तुमने देखा? इट वाज माई एम, यह मेरा निशाना था। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा। अगर आप भी किसी को पढ़ाना चाहते हैं या बताना चाहते हैं तो शेयर कीजिएगा। अगर नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन से आपको मिलेगी इसी तरह की और अच्छी क्वालिटी की वीडियो और हमें मिलेगा हौसला। Thank you.